ताकि हमारे बच्चे उसको खेल सकें अब बहुत सारे से गेम भी आ चुके हैं जो खास तोर पर अगर ध्यान से देखा जाए तो वो मस्जिद रन जैसे ही हैं आज हम बात करेंगे ऐसे वीडियो गेम्स की जिन में साफ लवजों में सीधे सीधे तोर पर इसलाम की घिनोनी बेज़्यती की गई है सबसे पहले हम देखेंगे कॉल अफ ड्यूटी ये जो वीडियो गेम है वो बहुत फेमस है भारत में किसी भी धर्म के लोग हूँ किसी भी धर्म के बच्चे हूँ इस गेम को बहुत खेलते हैं अब अगर इसको हम देखें इसके फरस्ट पार्ट में ही इसके फोटो फ्रेम पर कॉरान की आयते लिक्यों है और ये फोटो फ्रेम लगा हुआ का है ये लगा है टॉलेट में जो कि एक गंदी जगा मानी गई है अब इसी में अगर हम आगे चलें तो कुरान को जगा जगा पर अलमारियों में रखा हुआ दिखाई दिया है अग इस गेम के जो हीरोज हैं वो जब तक इन अलमारियों वाले रूम को बम से उड़ा नहीं देंगे तब तक वो आगे नहीं बढ़ सकते हैं इस प्रकार से भी कुरान की यहां पर गंगोर बेचेती दिखाई गई है इसी गेम के पार्ट टू में अगर हम जाएं तो जगा जगा पर जहां पर भी हीरोज गटर में कूदते हैं वहां वो देखते हैं कि जगा जगा पर कुरानी आयते लिखी हुई है यह गेम जो है वो बहुत ही फेमस गेम है और जैसे कि हमने बताया कि भारत वर्ष में बहुत बच्चे इस गेम को खेलते हैं दूसरा गेम है रेजिडेंट इविल इस गेम में जमीन पर जगा जगा पर कुरान भी करीवी दिखाई देती हैं और इस गेम के जो ही रोज हैं वो इन्ही के उपर से चल कर आगे बढ़ते हैं इसी गेम में आगे दिखाया जाता है कि शैतान की जो दुनिया है उसमें गुषने के लिए जो दरवाजा बनाया गया है वो हू बहू मस्जिद नबवी के जैसा है यानि कि मस्जिद का जो दरवाजा है वो शैतान की दुनिया में गुषने का रास्ता बताया गया है अगला गेम जो है वो है प्रिंस ओफ परसिया इस गेम में जो प्रिंस दिखाया गया है वो इसलाम ये मुसलमानों का राजगुमार दिखाया गया है जो कि इस गेम में बहुत खून खराबा करता है उसकी जो तलवार है उसकी तलवार पर जो मैसेज लिखा हुआ है वो मुहम्मद साहब आखरी नभी का बताया हुआ संदेश है अर्था दिस प्रेंट दा टीचिंग्स जो सिक्षाए हमने आपको दी हैं उनको फैलाईए और वो किस के जरी फैलाईए तलवार के जरी फैलाईए इस पूरे गेम में जहां भी आप देखेंगे प्रिंस ओफ पर्सिया वो कर क्या रहा है वो सिर्फ और सिर्फ तलवार का इस्तेमाल कर रहा है और खून खराबा कर रहा है जिससे की साफ लफजों में ये दिखाने की कोशिश की गई है कि इसलाम जो है वो तलवार के जोर पर फैला हुआ है अगले गेम की तरफ चलेंगे वो है डेविल में क्राइ जो शैतान है और जो शैतान के पुजारी है वो एक टावर के भीतर रहते हैं ये जो टावर दिखाया गया है और जिस टावर के भीतर ये लोग शैतान की पुजा करते हैं उस टावर का जो गेट दिखाया गया वो हूब हूब काबा के दरवाजे का दिखाया गया है अर्थाद जो काबा का दरवाजा है वो शेतान की दुनिया में गुसने के लिए मारग है इस तरह से बहुत सारे ऐसे गेंस हैं जिसमें इसलाम की गनगोर बेजजदी की गई है उनके तोहीन की गई है उनके शब्दों की, उनके पुस्तकों की उनके मेसेंजर्स की मेसेंजर्स के जो कोट रहे हैं उनकी और टोटल जो इसलामिक कौम है उसको भी ये बताया गया कि तलवार के जोर पर फैली हुई कौम है अब ये तो आपको भी पता है कि इन गेम्स के जो डेवलिपर्स होते हैं वो लोग कौन होते हैं दुश्मन बताते हैं, ये वही लोग हैं जो कही न कहीं Christianity को मानने वाले लोग हैं, या फिर वो लोग जो इसलाम से नफरत करने वाले लोग हैं, इसलाम के लोगों को ये समझना चाहिए कि उनको या उनके बच्चों को softly उनके घर में गुशकर, उनके गेम्स में गुशकर, पैदा कर रहे हैं आपने ये वीडियो देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो गर आपको अच्छा लगे तो इसको शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें धन्यवाद